तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वुमेन्स प्रीमियर लीग का आज जो मैच होने वाला है आपका एम आई वुमेन और यूपी वुमेन के बीच में, ठीक है। लास्ट भी जो वुमेन मैच हम लोगों ने कवर किए थे grandleague के लिए जो भी प्रेडिक्शन दिया था आपको, सीवीसी के लिए हो या फिर की प्लेयर के लिए हो, बिल्कुल परफेक्टली वहाँ पर वो काम करें आपके grandleague टीम के अंदर, ठीक है। यहाँ पर भी आपको फाइनल टीम स्मॉल लीग के साथ ही साथ grandleague के लिए कुछ प्रेडिक्शन दिए जाएंगे। और अगर आप खुद से भी जैसे grandleague विन करना चाहते हो ना, तो ये ये जो वीडियो प्रेडिक्शन है, यहाँ पर जो वीडियो में आपको जो मैंने ट्रिक शेयर किया आप लोगों के साथ, इस ट्रिक को यूज कर कर आप आसान, देखो कभी भी grandleague यूज करने के लिए आप जिन चीज़ों को चाहते हो, जैसे कि आप ये जानना चाहते हो कि grandleague टीम के लिए बेस्ट प्लेयर का पता कैसे करें, कैसे हम ऐसे मालूम पत, मालूम करें कि कौन सा प्लेयर हमें ज़्यादा पॉइंट्स देगा, तो कौन कौन से प्लेयर को पिक कर सकते हो, किस टाइप्स के प्लेयर को। और सीबीसी बात रही इंपॉर्टेंट सीबीसी पिक की कि कौन कौन से प्लेयर को हम कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, तो ये सब कुछ आपको इस ट्रिक के वीडियो में मिलेगी। वैसे इस वीडियो का लिंक आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा और इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो वहाँ पर भी जाकर आप देख सकते हो। पर इन सबसे पहले आपको फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करके रहना है रखना है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मैच देखो, यहाँ पर टीम बनाने से पहले कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि पिच के बारे में। तो पिच देखो एकदम बैलेंस पिच है। अगर बात करें यहाँ पर कि किस टाइप के बॉलर्स यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो यहाँ पर आप स्पिन बॉलर का कॉम्बिनेशन ज़्यादा रख सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ अगर एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ पर जो एवरेज स्कोर रहेगा ना आपका वन थर्टी, वन फोर्टी तक का, इससे ज़्यादा यहाँ पर नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर और यहाँ पर इस चीज़ का भी बहुत ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं रहेगा कि कौन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है, कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है, क्योंकि कह सकते हो जितना हेल्प आपको फर्स्ट बैटिंग में मिलेगा उतना ही सेकंड बैटिंग में भी इस पर पिच पर मिलने वाला है। हाँ, वो अलग सीन होगा कि अगर आप दोनों टीमों का कंपेयर कराते हो रिसेंट फॉर्म इस सीजन के अंदर, ठीक है, तो इस सीरीज़ के अंदर, तो यहाँ पर आपको क्या है कि एमआई की टीम थोड़ी सी ज़्यादा बेटर दिखेगी। लास्ट पाँच मैचेज में से तीन मैचेज विन करके आ रही है, दो मैचेज लॉस किया और इसने सिर्फ दो मैचेज विन किए हैं और तीन मैचेज लॉस किए हैं। तो ये थोड़ा डिफरेंस आपको देखने को यहाँ पर मिल सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप एमआई की टीम को फेवर कर सकते हो क्योंकि थोड़ी सी ये टीम ज़्यादा बेटर है, ठीक है, स्लाइटली कह सकते हो यूपी की टीम से। तो यहाँ पर इस टीम से ज़्यादा प्लेयर को भी पिक कर सकते हो। वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे कि दोनों टीमों से जो बेस्ट सीबीसी है वो आप किसे पिक कर सकते हो, बट फिलहाल हम यहाँ पर बात करेंगे स्मॉल लीग की प्लेइंग इलेवन और इंपॉर्टेंट की प्लेयर की। देखो यहाँ पर हमने विकेट कीपर सेक्शन से ए हेली को पिक किया है, ठीक है, और वाई भाटिया को पिक किया है। ये दोनों ही आपके इंपॉर्टेंट पिक है। ए हेली इसलिए पिक करना है क्योंकि ये ओपनिंग करके देंगे आपको, वाई भाटिया भी एमआई की टीम से ओपनिंग करके देंगे आपको। नीचे और कोई प्लेयर है नहीं, ठीक है, जिनको जो कि खेल रहे हैं, जिनको पिक करने की जरूरत है। तो विकेट कीपर सेक्शन से ये दोनों ही प्लेयर आपके इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पे एच कौर को मैंने पिक किया है और ताहिला को पिक किया है, ठीक है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट कौन सा रहेगा, ये तो दो देखो हो जाएंगे आपके सेफ ऑप्शन पिक, ताहिला और एच कौर। लेकिन आप रिस्क किस पे ले सकते हो, यहाँ पे आप की प्लेयर में ट्राई कर सकते हो केपी को, ठीक है, क्योंकि केपी का जो बैटिंग ऑर्डर है, ठीक है, यूपी की टीम से ये रहता है आपका हमेशा मोस्टली फिफ्थ डाउन, मतलब कि पाँचवें पोजीशन पर रहता है। वहीं तहीला और अगर एच गौर की बैटिंग ऑर्डर की मैं आपको बात करूं तो चौथे पोजीशन पे ये आते हैं, ठीक है। और तहीला की बात करें तो ये भी आएंगे आपके चौथे पोजीशन पे। तो दोनों का ही बैटिंग ऑर्डर सेम है, केपी पाँचवें पोजीशन पे, नीचे एस शेख हैं, एक और है। तो ये सारे बैट्समैन के जो बैटिंग ऑर्डर हैं काफ़ी नीचे हैं। हाँ, एस सहरावत की बात करें तो ये करते हैं ओपनिंग अपने टीम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट प्लेयर थे जैसे कि केपी, इनको आप ट्राई कर सकते हो। एस शेख की बात करें तो एस शेख को आप स्किप कर सकते हो क्योंकि इनके बैटिंग ऑर्डर थोड़ी सी ज़्यादा नीचे है, तो इनको अभी आप स्किप कर सकते हो, ठीक है। हालांकि देखो बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है, तीसरे पोजीशन पे ही है, बट इस सीरीज़ के अंदर ना बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस दिखा है नहीं, तो इसके लिए भी हम लोग यहाँ पर इनको स्किप करके चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा ऑलराउंडर सेक्शन। ऑलराउंडर सेक्शन देखो ये सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और जैसा कि मैंने आपको हमेशा ही बताया है कि जब पिच ऐसी पिच हो कि ना तो वो बैटिंग पिच हो स्पेशली और ना ही बॉलिंग पिच हो, और अगर बैलेंस पिच है तो वैसे केस में ऑलराउंडर का रोल उस पिच पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो ऑलराउंडर पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करिएगा। मैंने यहाँ पर हैली मैथ्यू, एन सीवियर, ए कैर और डी शर्मा को पिक किया है। अब अगर ये चारों देखो, ये तो स्मॉल लीग टीम के लिए भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और grandleague टीम के लिए भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ठीक है। हैली मैथ्यू की बात करें तो ओपनिंग करेंगे। एन सीवियर की बात करें तो तीसरे पोजीशन का इनका बैटिंग ऑर्डर है। ए केयर की बात करें तो पाँचवें पोजीशन की बैटिंग ऑर्डर है। डी शर्मा की बात करें तो ये छठे पोजीशन के बैट्समैन है। मैंने आपको लास्ट मैच में ये भी बोला था कि ए केयर को कैप्टन बना सकते हो और वो प्रेडिक्शन भी बिल्कुल करेक्ट था सीबीसी के लिए, ठीक है। नीचे है हमारे पास जी हैरिस तो खेल नहीं रहे हैं, डी वैद्या भी नहीं और एच काजी कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे नहीं। तो डी वैद्या और जी हैरिस के लिए देखते हैं कि इस मैच में खेलते हैं कि नहीं, क्योंकि दोनों का ही वैसे देखा जाए तो बैटिंग ऑर्डर काफ़ी अच्छा है, तो अगर आते हैं तो इनको ट्राई किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो चार सेफ ऑप्शन पिक, यहाँ से कोई की प्लेयर नहीं है, दो सेफ ऑप्शन पिक, यहाँ पर सिर्फ एक की प्लेयर दिया गया और यहाँ से दो सेफ ऑप्शन पिक, यहाँ पे भी कोई की प्लेयर नहीं दिया गया है। तो इस मैच में फ़िलहाल तो ज़्यादा एक्स्ट्रा की प्लेयर नहीं है, लेकिन हाँ जब वो डिपेंड करेगा कि अगर इस मैच में जी हैरिस, डी वैद्या जैसे प्लेयर आते हैं तो फिर आपके की प्लेयर के चांसेस हैं बढ़ने के, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा बॉलिंग सेक्शन। यहाँ से हमने टोटल पिक किए हैं तीन प्लेयर, कौन सा रहेगा यहाँ पर की प्लेयर और कौन सा रहेगा डेथ ओवर बॉलर, इन सब के बारे में जानेंगे और वीडियो के लास्ट में जानेंगे कि इस मैच का एमआई की टीम से और यूपी की टीम से जो इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन है ना कैप्टन वाइस कैप्टन का, वो कौन सा रहेगा। सबसे पहले तो बॉलिंग सेक्शन से सोफी, एस इसक और आई वोंग, ये तीन ऐसे प्लेयर हैं जो कि आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करके देंगे, कंप्लीट चार ओवर बॉलिंग करके भी देंगे और ये सेफ ऑप्शन भी रहेंगे। लेकिन इसके अलावा और कौन-कौन से प्लेयर को आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, इनके बारे में जान लेते हैं। तो देखो अगर बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो आई वोंग, एस इसाक और सोफी के अलावा यहाँ पे आप देखो की प्लेयर में ट्राई कर सकते हो। अगर हम बात करें सबसे पहले आपके मुंबई इंडियन की टीम से, ठीक है, तो यहाँ पर आप आई वोंग, आई वोंग चलो यहाँ पर ऑलरेडी हम लोगों ने पिक करके रखा है, ठीक है। एम आई वोंग के अलावा जैसे कि पी वस्त्राकर है, ठीक है, तो पी वस्त्राकर को आप एक बार की प्लेयर में रख सकते हो। आर गायकवाड़ की बात करो तो आर गायकवाड़ को की प्लेयर में रख सकते हो। तो फिलहाल तो बॉलिंग सेक्शन से यही दो की प्लेयर रहेंगे, एक है पी वस्त्राकर और दूसरा है आर गायकवाड़। एस सरवानी को हम लोग स्किप करके चलेंगे फिलहाल के लिए, ठीक है। और एस इस्माइल को भी, एस इस्माइल की जी नहीं, एस इस्माइल को स्किप तो नहीं कर सकते, ये भी आपके इंपॉर्टेंट की प्लेयर रहेंगे grandleague टीम के लिए। P Chopra skip, J Kalita skip और एस यासा करके हैं, तो इनको भी हम लोग स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ हो गए हैं आपकी स्मॉल लीग की प्लेइंग इलेवन कंप्लीट, ठीक है। ये तो बात हो गई स्मॉल लीग के प्लेइंग इलेवन की, और मैंने यहाँ पर तीन से चार आपको इंपॉर्टेंट की प्लेयर भी दे दिया। अब बात करते हैं यहाँ पर हम कि बेस्ट सीबीसी इस मैच में कौन सा रहने वाला है, ठीक है। बेस्ट सीबीसी आप किसे पिक कर सकते हो। तो देखो, कैप्टन वाइस कैप्टन बताने से पहले मैंने जैसा कि बता रखा है कि फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिएगा। और हाँ, जो लोग भी एक्स्ट्रा प्रॉफिट चाहते हो फैन टू प्ले ऐप को यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आज जो womenspremierleague का मैच होने वाला है इसमें कई तरह से आपको प्रॉफिट होने वाला है, ठीक है। और सेम चीज़ें आपको आईपीएल के टाइम पे भी मिलने वाला है, वहाँ पर आपका प्रॉफिट डबल होगा। और तो इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी से आप खेलोगे यहाँ पे तो आपको हर एक चीज़ समझ में आएगी और आप प्रॉफिट भी डबल कर पाओगे आईपीएल के लिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो 2000 का फ्री गिव मिल जाता है जीरो रुपये के एंट्री कॉन्टेस्ट में, और वही आईपीएल के टाइम में यही कॉन्टेस्ट आपका 5000, 10000, 20000 तक का फ्री गिव आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या है कि जैसे चालीस रुपये से आप grandleague खेल सकते हो, एक लाख का प्राइज पूल, जहाँ पर मैक्सिमम जो टीम बना सकते हो पच्चीस टीम बना सकते हो। मान लो कि आपने पच्चीस टीम बनाए और उस पच्चीस टीम में से जिस भी टीम का आपका जो मैक्सिमम पॉइंट होगा ना, वो आपके कंसीडर किए जाएंगे womenspremierleague20 के लीडर बोर्ड के लिए। मतलब कि यहाँ पर प्रॉफिट देखो कि कौन कौन से लेवल पे आपका जा रहा है। पहले तो आपने grandleague खेला, वहाँ पे आपने एक लाख का प्राइज पूल विन किया, ठीक है। अब वहाँ पे भी वो तो जो प्रॉफिट लिया आपने वो अलग से लिया, और वहाँ से जिस भी टीम का आपका मैक्सिमम पॉइंट्स होगा उसमें से, जैसे मान लो पच्चीस टीम बनाया, पच्चीस नहीं तो बीस बनाया, ठीक है, उसमें से जिस भी टीम का पॉइंट्स मैक्सिमम होगा वो आपके काउंट किए जाएंगे लीडर बोर्ड के लिए, ठीक है। और ये आप लाइव रैंक देख सकते हो लीडर बोर्ड वाले ऑप्शन में जाकर कि आपके कितने पॉइंट्स हैं और उतने पॉइंट्स होने के बाद आप कौन से प्राइजेज विन कर रहे हो, तो ये सब कुछ आप यहाँ पर लाइव देख सकते हो। न सिर्फ यहीं पे आपका प्रॉफिट रुकता है, लेवल वाइज लेवल वाइज आप सिर्फ काम एक करते हो बट प्रॉफिट आपके बहुत सारे, जैसे कि आपने सिर्फ grandleague खेला, स्मॉल लीग खेला, लीडर बोर्ड भी विन किया और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड भी विन किया, ठीक है। इसके लिए कोई अलग से कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं करना, बस वही आप मैच खेलना जो नॉर्मली आप खेलते हो दिन भर, बट जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करोगे इस लीडर बोर्ड में आपके उतने अच्छे रैंक आएंगे, और जितने अच्छे रैंक आएंगे उतने अच्छे प्राइजेज आप विन कर सकते हो। जैसे कि आईफोन फोर्टीन जो कि लाखों के प्राइजेज हैं, आईपैड मिनी, रेडमी नोट और भी बहुत कुछ है इस मैच में, ठीक है, इस ऐप पर खेलने के लिए और जीतने के लिए, ठीक है। तो फैन टू प्ले ऐप का लिंक देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप वहां से इंस्टॉल कर सकते हो, और टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा आपको इस ऐप का लिंक।
अब बात करते हैं इस मैच के इंपॉर्टेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन ऑप्शन की। सबसे पहले तो मैं आपको दो बेस्ट सीबीसी ऑप्शन दूंगा जो कि सेफ सीबीसी ऑप्शन होगा, वो है एच मैथ्यू और एन सीवियर। ये दो ऐसे बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन है जो कि आपको स्मॉल लीग टीम में भी कॉम्बिनेशन मिलेगा और ऐसा नहीं कि ये फ्लॉप होने वाले हैं, काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, इनको आप जरूर ट्राई कर सकते हो। बट मैं यहाँ पर बात करूँगा grandleague टीम के लिए रिस्की पिक की। ये तो दो हो गए सेफ ऑप्शन पिक जो कि ऑलरेडी आपके स्मॉल टीम के कॉम्बिनेशन में होगा, बट grandleague के लिए आप क्या यूज कर सकते हो एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप विकेट कीपर सेक्शन से ए हेली को कैप्टन ट्राई कर सकते हो grandleague टीम में। अगर आप पाँच दस पंद्रह बीस GL team बना रहे हो तो ए हेली को कैप्टन बनाइएगा। दूसरे में आप अगेन ऑलराउंडर सेक्शन से ए केयर को ट्राई कर सकते हो grandleague टीम में कैप्टनसी के लिए, ठीक है। और अगेन बॉलिंग सेक्शन में अगर जाते हैं तो सोफी को ट्राई कर सकते हो। तो ये तीन मेरे एक्स्ट्रा हैं grandleague टीम के लिए risky CBC option, Sophie, A Kerr और बैटिंग से विकेट कीपर सेक्शन से ए हेली, ठीक है। बाकी मिलते हैं अभी हम लोग सीधे फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे। टेलीग्राम एकदम मस्ट है, ज्वाइन करके रखिएगा क्योंकि वहीं पे अब आपको फाइनल टीम अपडेट की जाएगी, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए।